आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया है, यदि डिटर्मिनेंट ऑफ यहाँ पे एक अवयव दिया गया है जिसके अवयव हमारे पास है एक एक दो दो चार नौ व t t square one plus t cube बराबर शून्य, तब टी के मान है। चार विकल्प बताना है कौन से विकल्प सही होंगे। तो यहाँ से इस दिए गए अवयव का हम डिटर्मिनेंट अर्थात सारणिक निकालेंगे। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको सारणिक के रूप में ही लिख सकते हैं। तो सारणिक के रूप में इस प्रकार हम ले लेते हैं। हमारे पास अवयव है एक एक दो दो चार नौ व t t वर्ग एक धन टी की घात तीन बराबर शून्य। अब यहाँ से सारणिक हम विस्तार कर, कर सकते हैं। तो यहाँ से पहला अवयव हमारे पास एक हो गया, तो एक और यहाँ चार गुणित एक धन टी की घात तीन, तो यह हो जाएगा चार धन चार टी की घात तीन ऋण टी वर्ग गुणित नौ, तो यह हो जाएगा नौ टी का वर्ग ऋण एक। इस मध्य के अवयव इस मध्य के अवयव का हमने लिया दो गुणित, यहाँ हमारे पास एक धन टी की घात तीन है तो दो धन दो टी की घात तीन हो जाएगा ऋण टी गुणित नौ, तो ये नौ टी हो जाएगा हमारे पास। इसी प्रकार धन दो गुणित, यहाँ से हम देख सकते हैं दो गुणित टी का वर्ग ऋण टी गुणित चार, तो ये हो जाएगा चार टी बराबर शून्य हमारे पास। तो इस प्रकार यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास, चार टी की घात तीन ऋण नौ टी का वर्ग धन चार ऋण दो ऋण दो टी की घात तीन धन नौ टी हमारे पास धन दो दूनी चार टी का वर्ग ऋण दो चौक आठ टी बराबर शून्य। यहाँ से हम देख सकते हैं चार टी की घात तीन है, दो टी की घात तीन है, घटकर दो टी की घात तीन बच जाएगा। यहाँ से टी वर्ग वाले पद को देखें तो ऋण नौ धन चार है हमारे पास, तो ऋण पाँच टी का वर्ग हो गया। अब यहाँ से टी वाले पद देखें, नौ टी और आठ टी है, तो यहाँ से हमारे पास कितना आ जाएगा, धन टी बच जाएगा। यहाँ से अचर पद देखें तो चार व ऋण दो हमारे पास है, तो यहाँ से धन दो बच जाएगा बराबर शून्य। अब यहाँ t का मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से t बराबर यहाँ हम मान कुछ मान रखकर देखते हैं। T बराबर एक दो तीन मान रखने पर मान रखने पर यहाँ से देखते हैं कि ये मान रखने पर संतुष्ट करेगा अथवा नहीं करेगा। तो इस स्थिति में दोस्तों हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से हम एक रखकर देखते हैं, तो t बराबर एक, यदि t बराबर एक तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, दो गुणित एक की घात तीन ऋण पाँच गुणित एक का वर्ग धन एक धन दो आ जाएगा। यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, दो ऋण पाँच धन एक धन दो। यहाँ से देख सकते हैं दो दो चार एक पाँच व ऋण पाँच है, मान क्या आ जाएगा शून्य। तो यहाँ से मान हमें क्या प्राप्त हो रहा है, शून्य प्राप्त हो रहा है, अतः समीकरण को संतुष्ट कर जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास t का एक मान क्या मिल रहा है, एक प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ से हम लिखेंगे, अतः t ऋण एक दिए गए समीकरण का गुणनखंड है गुणनखंड है। अतः यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यदि हम इस समीकरण को भाग दें तो पूर्णतः यह क्या होना चाहिए, भाग जाना चाहिए। तो हम यहाँ से करेंगे, अतः दो टी की घात तीन ऋण पाँच टी का वर्ग धन टी धन दो भागित टी ऋण एक करने पर। तो यहाँ से हम टी ऋण एक से भाग दे देंगे। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा दो टी की घात तीन ऋण पाँच टी का वर्ग धन टी धन दो हमारे पास। तो इस प्रकार यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम भाग देंगे। दो टी का वर्ग से गुणा करने पर आ जाएगा हमारे पास दो टी की घात तीन और ऋण एक से यहाँ गुणा करेंगे तो ऋण दो टी का वर्ग घटा देंगे। ऋण चिन्ह धन चिन्ह आपस में कट गया। ऋण तीन टी का वर्ग आ जाएगा धन टी धन दो हमारे पास। इसी प्रकार ऋण तीन टी का वर्ग लाने के लिए ऋण तीन टी का हम यहाँ गुणा कर देंगे तो ऋण तीन टी का वर्ग ऋण तीन टी है, ऋण एक है तो धन तीन टी हमारे पास आ जाएगा। यहाँ से ये धन और ये ऋण चिन्ह, ये दोनों आपस में कट गया। ऋण दो टी आ जाएगा, धन दो हमारे पास। ऋण दो का यहाँ से गुणा कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ऋण दो तथा धन दो घटा देंगे तो ये धन चिन्ह, ये ऋण चिन्ह यह भी आपस में कट गया। शेष फल हमारे पास आ गया शून्य। तो इस प्रकार यहाँ से हम देख सकते हैं, अतः दो टी की घात तीन ऋण पाँच टी का वर्ग धन टी धन दो बराबर हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, वो लिख सकते हैं दो टी का वर्ग ऋण तीन टी ऋण दो और गुणित में टी ऋण एक हमारे पास। बराबर क्या है हमारे पास, शून्य के बराबर है। यहाँ से देख सकते हैं यह एक वर्ग समीकरण है और यहाँ से इसे हम हल कर सकते हैं। तो यहाँ से हम देख सकते हैं इसका t का वर्ग का गुणांक दो है, अचर पद दो है, आपस में गुणा करेंगे तो ये ऋण चार हमें प्राप्त होगा। तो इस स्थिति में मध्य पद को हम यहाँ तोड़ेंगे। तो यहाँ से हम देख सकते हैं हमारे पास क्या आ जाएगा, दो टी का वर्ग और यहाँ से मध्य पद को तोड़ने पर हमें क्या प्राप्त होना चाहिए, मध्य पद को तोड़ने पर ऋण तीन प्राप्त होना चाहिए, गुणा करने पर ऋण चार प्राप्त होना चाहिए। तो ऋण चार टी धन टी कर सकते हैं तथा ऋण दो हमारे पास, ऋण चार गुणित एक करने पर ऋण चार प्राप्त होगा, जोड़ने पर ऋण तीन प्राप्त हो जाएगा।
इससे गुणा हमारे पास t ऋण एक का हो जाएगा, बराबर यहाँ से शून्य हमारे पास। यहाँ से दो t को हम बाहर निकालेंगे तो t ऋण दो आ जाएगा, धन एक को बाहर निकालेंगे t ऋण दो आ जाएगा और यहाँ से t ऋण एक का गुणा हो जाएगा हमारे पास। तो यहाँ से t ऋण दो को हम बाहर निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, दो t धन एक हमारे पास और गुणित t ऋण एक हमारे पास बराबर शून्य। तो यहाँ से हम देख सकते हैं दोस्तों t के हमारे पास क्या क्या मान आ रहे हैं। एक मान हमारे पास दो आ जाएगा पक्षांतर करने पर, दूसरा मान हमारे पास ऋण एक बटे दो आएगा और यहाँ से तीसरा मान हमारे पास एक आ जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं t का मान हमारे पास दो एक व ऋण ऋण एक बटे दो आ रहा है। तो देखते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं दो एक व ऋण एक बटे दो विकल्प डी हमारा सही है। उम्मीद है आप लोग क्या सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।